कि जीडी नगर इलाके में लाक्ष मिलने से सुन से निफाल गई जिसकी जुआनकाई आसपास के लोगों ने पुलिस को दी और जिसके बाद पुलिस और फॉरन से की मौके पर पहुची सीएसपी मरोची दृब का कहना है कि मिता करशव गल चुका है इसलिए सुनाक्त नहीं हो पाई है पोस्ट मॉट्म रिपोर्ट आने के बाद ही मौत के कारणों का खुलास हो पाएगा कुछ लोगों से मैं सुतना मेरी थे कि यहां एक साओ है गर के तो ततकल पुलिस अधिकारी सब मौके पर अस्तित होगा और क्योंकि साओ को जेखने साथ लगता है कि वो तीन-चार दिन पुराणी लग रही है इसलिए उसके तद्दिक जा रही है कि क्या परिसिदिया रही कैसे कि इसके मित्ति हुई है पूरी जानकारी सौव के पुश्मोटर रिपॉर्ट के बाद ही लगाई जा सकती है अभी समय पे हमारे फॉरेंसीक अधिकारी बहुँच चुके हैं वो भी जाँच कर लगे होए है पूरी तरह से इसमें जाँच की जाएगी जो भी है ये उसके बार पर चल दिगने का बारे है दिगने लाखे में एक दिगने के बाद संषनी फैल गही है सुबा आसपास के लोगों ने इस सौ को देखा उसके बाद पुलिस को इसकी सूचना दी थी इसके अलाबा जो पुरानी वस्ती CSP हैं वो भी यहां पर पहुचे हैं और अन्य थानों में ये पता लगा जा रहा है कि कहें पर नहीं गुमसुदा ब्यक्ति की सूचना थोड़ी है और पूरी 37 में अब लास्ट मिली के बाद जो पुलिस के टीम है वो जूटे हुई है इसके अलाबा जो साइबर पुलिस है उसके भी मदद यहां पर ली जा रही है यहां पर आप देख सकते हैं